आर एस एस जाति आधारित गिनती obc का जो देश में नहीं हो रहा है, उसका सबसे ज़्यादा कट्टर विरोधी आर एस एस है।
जी जी
तो obc के लोगों का ये अंडरस्टैंडिंग हो गया है कि अगर जाति आधारित गिनती नहीं होती है तो हमारे अधिकार पूरी तरह से हमें नहीं मिलेंगे,
जी
और ये बात सारे देश भर में फैल गई है। हमने BAMCEF के माध्यम से राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग मोर्चा नाम का संगठन खड़ा किया है, जो अठारह राज्यों में अभी खड़ा हो गया है और आने वाले समय में वो इकतीस राज्यों में खड़ा होने वाला है तीन साल में।
जी जी
और ये संगठन छः लाख गांवों तक फैलाने की योजना है,
हम्म हम्म
क्योंकि सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो आर एस एस के और बी जे पी के बढ़ने से हो रहा है कि वो एक obc को प्रधानमंत्री तो बना देते हैं, यानी प्रधानमंत्री का पद देते हैं, मगर आर एस एस उनको फैसला लेने की आज़ादी नहीं देता है। तो वास्तविक सत्ता नरेंद्र मोदी के हाथ में नहीं है, वास्तविक सत्ता आर एस एस के हाथ में है।
जी जी
और इसका सबूत ये है कि चुनाव के दौरान obc का चेहरा, obc का प्रधानमंत्री के नाम पर उन्होंने प्रचार किया, obc के वोट लिया, मगर obc की जाति आधारित गिनती करने का मामला जब आया तो वो निर्णय करने का अधिकार आर एस एस ने बीजेपी आर एस एस ने नरेंद्र मोदी को नहीं दिया।
जी हम्म जी
उन्होंने उसके द्वारा सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दाखिल करवाया कि हम गिनती नहीं करेंगे, obc की गिनती नहीं करेंगे।
हम्म जी
तो इससे सिद्ध हो गया कि नरेंद्र मोदी पिछड़े वर्ग के प्रधानमंत्री हैं, मगर उनके पास पावर नहीं है।
हम्म
प्रधानमंत्री का पद है, पावर नहीं है, निर्णय लेने का अधिकार नहीं है।
जी जी जी
वोट लेने के लिए obc का चेहरा दिया, मगर obc के प्रधानमंत्री को obc का प्रधानमंत्री नहीं बनने दिया।
मतलब सरकार का माई बाप आर एस एस है आप मानते
सरकार का माँ बाप नहीं, सारे सूत्र जो है उनके पास है।
जी
कोई भी फैसला आर एस एस के हेडक्वार्टर की अनुमति के बगैर नहीं होता है।
जी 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 जी।
हाँ। और जहां तक S C S T O B C और माइनॉरिटी से संबंधित मौलिक फैसला है, वो तो आर एस एस के अनुमति के बगैर होता ही नहीं है। आर एस एस के पॉलिसी के बगैर होता नहीं, इसलिए इनकी सहमति लेना बहुत जरूरी है।